Hello guys, welcome to my new video में आप लोगों का स्वागत है। तो गाइज, आपने थंबनेल और टाइटल देखकर आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि आप लोगों को फेसबुक अकाउंट कैसे Delete करना है। Facebook account delete करने से पहले जो ज़रूरी बातें हैं आप लोगों को ध्यान में रखना है। फेसबुक से आप लोग इंस्टाग्राम को भी Delete कर सकते हैं और इंस्टाग्राम को से आप लोग फेसबुक अकाउंट भी Delete कर सकते हैं। तो आप लोगों को दोनों प्रोसेस मैं बताऊंगा क्या-क्या आप लोगों को सावधानियां रखना है। अगर आप लोग Facebook account delete करना चाहते हैं तो आप लोगों को करना क्या, सबसे पहले आप लोगों को अपना फेसबुक ओपन कर लेना। जैसे ओपन करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को अपना थ्री डॉट पर क्लिक कर देना और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग का। जैसे आप लोग इस पर सेटिंग करोगे तो यहाँ पे मेटा का कुछ अकाउंट सेंटर आपको मिल जाएगा। लेकिन गाइज, आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पे अगर आप लोग Facebook account delete करना चाहते हैं, अगर आप लोगों का अकाउंट इंस्टाग्राम का फेसबुक से लॉगिन है तो आप लोगों का जो इंस्टाग्राम है वो भी Delete हो जाएगा। यदि आपने पेज बना के रखा है वो भी Delete हो जाएगा। तो आप लोगों को पेज तो बिल्कुल Delete हो जाएगा यदि आप लोगों ने ये Facebook इंस्टाग्राम अकाउंट delete करना चाहते हैं, Facebook account delete करना चाहते हैं तो आप लोगों का पेज तो चला ही जाएगा। लेकिन आप जो इंस्टाग्राम को लॉगिन किया है उसको दूसरी जीमेल आईडी से लॉगिन कर लेना है, इस जीमेल आईडी से लॉग आउट करके। तो आपको यहाँ पे अगर इंस्टाग्राम आप लोगों को नहीं जुड़ा है तो आप लोग फेसबुक Delete कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दोनों मुद्दे आपको बताएंगे। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आप लोगों को चले आना है, अकाउंट सेंटर पर क्लिक कर देना। कुछ इस तरीके से आप लोगों को अकाउंट सेंटर पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक कर देना है तो यहाँ पे आप लोगों को प्रोफाइल में चले आएंगे। तो यहाँ पे जो मेरा है इंस्टाग्राम और फेसबुक दोनों ज्वाइंट है, तो यहाँ से मैं इंस्टाग्राम को भी Delete कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो के माध्यम से मैं फेसबुक Delete करने का आप लोगों को तरीका बताएंगे। तो यहाँ से मेरे में दोनों आप लोगों को शो हो रहे होंगे, इंस्टाग्राम और ऊपर फेसबुक। तो आप लोगों को यहाँ से फेसबुक Delete करना है। तो यहाँ से आपको बैक हो जाना है। बैक होने के बाद आपको नीचे यहाँ पे स्क्रॉल कर देना और यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे कंटेंट इफेक्ट और बर्थडे और यहाँ पे आप लोगों को लास्ट में मिल जाएगा अकाउंट एंड कंट्रोल, इस पर क्लिक कर देना। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे यहाँ सेकंड नंबर पर आप लोगों को मिलेगा डीएक्टिवेट और Delete, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको नया प्रोसेस आपको शुरू होगा आपके सामने। तो यहाँ पे हमें फेसबुक Delete करना है तो फेसबुक पर आपको क्लिक कर देना है। फेसबुक पर Delete करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे आप लोगों के सामने वो पहले से ही कह रहा है आप लोग डीएक्टिवेट कर लेना है या Delete कर लेना है। तो आप लोगों के पहले से ही टिक डीएक्टिवेट पर लगा है, तो लेकिन आपको Delete करना है। अगर आप लोग डीएक्टिवेट कर लेंगे तो आप लोगों का अभी जो इस समय अगर मन नहीं है फेसबुक चलाने का, तो आप लोग इसको बाद में आप लोग इसको लॉगिन करके फिर से चला सकते हैं। इस पर फोटो वीडियो जो भी डालना है फिर से शेयर कर देंगे। अगर आप लोग परमानेंटली के लिए Delete करना चाहते हैं तो आपको इस पर Delete पर क्लिक करके यहाँ से कंटिन्यू कर देना है। जैसे आप लोग कंटिन्यू करोगे यहाँ से आपको जितने पेज बनाए होंगे सारे आ जाएंगे। यहाँ से इनको भी कंटिन्यू कर देना, क्योंकि वो बोल रहा है कि आपके जितने भी पेज होंगे वो भी आपका Delete हो जाएगा। वो साफ साफ आपके सामने कह रहा है यहाँ से। लेकिन आप लोगों को फिर भी बोलेगा आप लोगों को कुछ क्या आप लोगों को दिक्कत हो जिससे कि Delete करना चाहते हैं, तो यहाँ से आपको कोई भी आप लोगों को क्लिक करके कंटिन्यू कर देना। जैसे आप लोग कंटिन्यू करोगे तो यहाँ से आप लोगों को account security on Facebook continue कर देना है, आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा डीएक्टिवेट अकाउंट, तमाम बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, आपको कुछ भी नहीं करना है, अकाउंट कंटिन्यू पे क्लिक कर देना लास्ट में। जैसे आप लोग कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोगों का पासवर्ड मांगेगा, जो भी आप लोगों ने करंट पासवर्ड फेसबुक आईडी बनाने के सामने डाला था या जीमेल आईडी में जो भी डाला था वो यहाँ पे मांगेगा। आप लोगों को यहाँ पे डालकर और यहाँ पे कंटिन्यू कर दोगे, ये परमानेंटली के लिए Delete हो जाएगा। लेकिन एक महीने तक आपका ये जो फेसबुक है बना रहेगा। अगर आप लोगों का इस पर कोई भी वीडियो या रील्स नहीं डालोगे तो एक महीने के बाद ये ऑटोमेटिक Delete हो जाएगा। अगर आप लोग डाल दोगे तो फिर से ये डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो दोस्तों हमारी वीडियो आप लोगों को एंड तक लेकर आ गई है। मेरे को फेसबुक Delete नहीं करना था तो आपको वीडियो के माध्यम से मैंने बहुत सारे कुछ समझाया है। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।